करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल के बात गुरू जी के साथ पॉकेट डाइरी जो हम साइट इंजीनियर्स जो एग्जेक्यूशन के टाइम पे हमको जो जो चीजों की जरुद पड़ेगी वो सब चीजे इस नोट्स में आप लोगों के लिए तो सबसे पहले अगर मैं देखूं कि ये नोट्स में क्या एवलेबल है आप लोगों के प्लास्टरिंग शट्रिंग और क्या क्या एक्विपेंट्स हम लोग यूज करते हैं कंस्ट्रक्शन साइट में वो सब चीजे आपको इस नोट्स में एवलेबल मिलेगी सबसे पहले यूनिट कन्वर्शन में कुसी को प्रॉब्लम है यहां से देख सकता है वो और जान सकत है कि कौन सी किसकी वैली होती है किसमें हम यूज कर सकते हैं फिर कन्वर्शेशन टेबल साप लोगों के लिए अविलेबल है उसके बाद जो हमारी स्टैंडर्ड कन्वर्शेशन फैक्टर होते हैं वह होता है आपका इंच फूट यार्ड माइल एकर यह सब डेटा आप लो different type of concrete grades होते हैं वह grades के बारे में भी दिया हुआ है उसके बाद में अगर design mix की बाद करूं तो M15 का अगर है तो M15 का ratio 1 to 4 होता है फिर उसमें कितना cement यूज़ करोगे आप कितना sand यूज़ करोगे कितना aggregate यूज़ करोगे कितना पानी मिलाओगे सब चीज़ें आप लोगों को इस notes में available मिलेंगी M15 से लेके M20, M25 इन सब का आपको mix design available है फिर उसके बाद हम लोग को देखना होता है कि site में जो हमारे पास rods आई है उनका calculation त से लेके 40 mm तक के rods के लिए available है फिर clear cover जो हम लोग cover provide करते हैं जब भी हम लोग concrete कराते हैं concrete और reinforcement के बीच में वो cover आप लोगों के लिए available है फिर 1 meter length steel के लिए हम लोग कैसे निकालते हैं उसका क्या formula होता है वो सब दिया हुआ है आप लोगों के लिए फिर जो ratio है उस ratio का help कर away करेंगे और कैसे cement sand aggregate की quantity निकालेंगे यह सब available है आपको इस notes में फिर material calculation है cement bags में अगर आप PCC करा रहें तो आपको कितना bag लगेगा 1510 में फिर 148 में 124 में क्या क्या कितने कितने bags लगेंगे सब आपको लिए available है sand calculation जैसे cement का bags आप निकाल रहे हैं वैसी sand calculation plaster के लिए ब्लिक वर के लिए सब के लिए आप लोगों के लिए इसमें available है next जो मैं बताने वाला हूँ वो bricks के बारे में है bricks में हम लोग क्या क्या चीज़े चेक करते हैं site में और क्या क्या standard size होती है वो सब आप लोगों के लिए available है क्या volume होता है क्या physical test on cement जो आप physical test कर सकते है site में वो क्या-क्या test होते हैं और कैसे होते हैं वो सब चीज़े एक ही notes में आप लोगों के लिए available है फिर क्या compressive strength test होता है cube method कैसे करते हैं हम लोग और कब करना पड़ता है यह totally as per आपके site condition के हिसाब से ही बनाया गया है cement bag की specification में हम लोगों क्या-क्या चीज़े देखनी पड़ती है और कैसे उस चीज़े को carry out करना होता है अगर checklist की बात करूं मतलब आप site में गए आपका shuttering का काम हो रहा है तो आप क्या-क्या चीज़े चेक करेंगे उसके बारे में दिया है reinforcement हो रहा है उसके checklist आपके लिए available ह है concreting हो रहा है उसके लिए जो checklist होनी चाहिए वह भी available है फिर एक thumb rule मैंने आप लोगों के लिए बनाया है जो एक approximately आपको एक data दे देगा कि कितना आपका material या कितने quantity आपका आने वाला है इन सब work के लिए यह सब चीज़े आप लोगों के लिए available है जो de-shuttering time होता है हमारा जो strapping time होता है as per IS 456-2000 के accordingly हमको shuttering cup remove करना चाहिए वो सब चीज़े इसमें आप लोगों के लिए available है फिर points to remember during concrete आप concrete कराते और क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखेंगे यह totally आप लोगों के लिए site experience के through ही बनाया गया है यह चीज़ें आप लोगों को कहीं नहीं मिलेंगी यह सब चीज़ें आप लोगों के लिए available है फिर उसके बाद points to remember during brick work, brick work कराते टाइम आपको क्या क्या बाते ध्यान में रखनी है वो सब चीज़ें आप लोगों के लिए during shattering, shattering के time पे आपको क्या क्या चीज़े ध्यान में रखनी है ताकि आपका काम अच्छी quality के साथ सा ही तरीके से भी हो फिर next आपका test results required before execution जब आप execution का काम start करते है site में तो क्या क्या test होते है concrete के लिए sand के लिए aggregate के लिए brick work के लिए steel के लिए वो सब चीज़ें आप लोगों के पास data होना चाहिए उसका और क्या क्या test होते हैं वो सब के बारे में दिया हुआ है फिर next आपक कोई project start कर रहे होंगे वहाँ पर आप लोगों को safety measures का बहुत ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है वही safety measures क्या क्या होने चाहिए totally जैसे gloves होना चाहिए वेस्ट होना चाहिए gum boots होने चाहिए helmet होने चाहिए और कैसे हम लोगों को क्या क्या क्यों use करना चाहिए वो सब के बारे में यहां पर लिखा हुआ है क्या क्या हमको safety measures रखते हुए अपने project को आगे बढ़ाना है पूरे totally यहां safety measures के बारे में बात हुआ है और जब एक site engineer जब site visit करता है तो उसके पास क्या क्या चीजे होनी चाहिए कैसे उसको measurements लेनी चाहिए वो सब चीजे आप लोगों के लिए available है कि volume क्या होता है area क्या होता है labor required for different work आप यहां से एक data उठा सकते हैं जैसे अगर आप earth work कर आ रहे होंगे तो earth work में आपको कितना बेलदा data जिसकी help से आप अपने site execution को कर सकते हैं cement concrete work के लिए दिया गया है यहां RCC work, brick work, finishing सब के लिए आपके labor की quantity है क्या प्रॉक्स data दिया गया गया जिससे आप manipulate करके अपने site का भी data निकाल लेंगे कि आपको कितने labor की जरुवत पड़ेगी फिर इसके साथ साथ में आप लोगो भी है फिर reinforcement details की बात करें तो FE 250 क्या होता है FE 415 क्या होता है FE 500 क्या होता है जो हम लोग site में use करते हैं जो कि अभी बहुत जादा use हो रहे हैं वो क्यों यूज हो रहे हैं वो सब चीज़ों के बारे में दिया गया है जो contractors profit and overhead cost लेते हैं तो totally आपको contractors profit और overhead के बारे में समझा जाए गया है कि क्या क्या चीज़ें करता है एक overhead में फिर ड्राइक ओफिशेंट फॉर concrete जो लेते हैं वो कैसे निकालते हैं और कैसे लेते हैं फिर ड्राइक ओफिशेंट फॉर मोटार आप लोगों के लिए है फिर तर्मिनलोजी जो हम लोग site में use देखते हैं कि segregation आ रहा ह है उन सब चीज़ों को कैसे रोग सकते हैं और वो किन कारणों से होता है तो different different work के लिए आपके different different types of cement use होते हैं उन सब के बारे में uses लिखा हुए है कि आप कौन सा cement कहां पर use करेंगे और वो एक दूसरे से कैसे differ करते हैं फिर plastering defects के बारे में कि क्या क्या defect आता है plastering में उस हैं उन सब को बचाने के लिए पूरी remedies दी हुई हैं आपको जिसको आप बिलकुल use करके अपने site में useful हो सकता है आप लोगों के लिए फिर classification of brick कैसे आप पहचानेंगे कि first class brick use हो रहा है कि second class, third class या fourth class तो उसके बारे में एकदम detail में दिया हुआ है कि आप कैसे पहचान सकते अपने bricks को वो पूरा totally दिया हुआ है इसमें और उसके साथ अपने method of hand mixing कहीं कहीं आप लोगों ने देखा हुआ कि generally जो motor है हम लोग hand mixing के थूप बनवाते हैं तो वो कैसे बनता है और उसमें क्या क्या चीज़े होती है वो सब आपको इस पूरे sheet में मिल जाएगा कैसे हम ल एक चीज आप लोगों के लिए available है फिर precaution during hand mixing क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है जब भी हम लोग hand mixing कराते क्योंकि machine mixing और hand mixing में बहुत जादा फर्क है वो फर्क आप यहां से समझ पाएंगे कि hand mixing में हम लोगों को क्या क्या चीज़ों को ध्यान में रख आते हैं साइट में फिर यहां लास्ट बात करें तो construction टूल लिस्ट की यहां totally आप लोगों के लिए जो construction में हम लोग tools use करते हैं कैसे दिखते हैं और उनका use क्या है वो सब चीज़ें आप लोगों के लिए available है आप देख पा रहे हैं कि यहां पे आप लोगों को पूरा diagrams के थूँ बताया गया है किसी ने में से पूछा था कि float का मतलब क्या होता है funty तो उसके लिए बहुत useful रहेगा site में क्योंकि हम लोगों को जब use करना होता है तो हमको समझ नहीं आता कि हमारे equipment का नाम क्या है आप महां से नाम समझ सकते हैं और उसका use और वो कैसा दिखता ह है तो यह सब चीज़े आप इन पूरे list में सीखेंगे कि plum box कैसे use करते हैं plum box होकता क्या है travels क्या होते हैं यह सब चीज़ें आप लोगों के लिए totally available हैं तो आज ही देखिए www.civilgurish.com पे और आप यह pocket diary site engineers के लिए रख सकते हैं जो आप day to day life में आप carry कर सकते हैं और इससे experience जो हमारे जितने भी trainers हैं उन सब का experience मिला कि यह notes आप लोगों के लिए बनाया गया है ताकि क्या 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 difficulty आती है एक site engineer को site में काम करते टाइम तो वो उसको देखते हुए आप लोगों के लिए नोट्स बनाया गया है तो बिलकुल बने रहिएगा civil guru जी के साथ मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में